दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Samar में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग में आई पीसीएस प्री की वैकेंसी के ऑफिशियल Syllabus के बारे में। तो इस वीडियो में इस वैकेंसी के Syllabus के बारे में पूरी जानकारी दूंगा आपको स्टेप बाय स्टेप। साथ ही दोस्तों इसका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ डिटेल्स में बताऊंगा आपको। तो फ्रेंड्स, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिन्हें इस वीडियो की आवश्यकता है और जो इस वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हैं। और प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और दोस्तों इस Syllabus वाले वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि सभी कैंडिडेट इस Syllabus के बारे में जान सके। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे CGPSC SSC Syllabus 2020, जिसमें कि आपको प्री एग्ज़ाम, मेंस एग्ज़ाम और इंटरव्यू के बारे में पूरी जानकारी दूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, Syllabus बताने से पहले आपको इस वैकेंसी के बारे में शॉर्ट में बता देता हूं ताकि आपके सभी डाउट क्लियर हो जाए। तो इसकी आवेदन करने की जो महत्वपूर्ण तिथियां हैं दोस्तों, आप इसका आवेदन स्टार्ट हो रहा है 14 दिसंबर 2020 से और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 12 जनवरी 2021 तक इसमें आप आवेदन कर पाएंगे। वहीं करेक्शन यानी कि दोस्तों फॉर्म भरते समय यदि कोई गलती हो गई है तो आप उसमें करेक्शन 14 से लेकर 18 जनवरी 2021 के बीच में कर सकते हैं। वहीं प्री एग्ज़ाम की बात कर लें तो इसका प्री एग्ज़ाम 14 फरवरी 2021 को आयोजित किया जाएगा और इसका जो मेंस एग्ज़ाम होगा वो 18 से लेकर 20 जून 2021 को आयोजित किया जाएगा। वहीं बात कर लें एज लिमिट की तो 1 जनवरी 2020 के गणना के आधार पर मिनिमम 21 साल और मैक्सिमम 40 वर्ष की उम्र सीमा निर्धारित की गई है। और साथ ही इसमें आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए आयु सीमा में छूट भी दी गई है, जिसमें एस सी एस टी के लिए 5 साल और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए 3 वर्ष की उम्र सीमा में छूट दी गई है। वहीं दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लें यानी कि फॉर्म भरने के लिए जो आपको आवेदन शुल्क देना होगा तो इसमें जनरल कैटेगरी और अदर स्टेट के अभ्यर्थियों के लिए 400 रुपये का शुल्क होगा। वहीं S C S T O B C category के लिए 300 रुपये का शुल्क देना होगा। और दोस्तों इसके फ़ीस का भुगतान आप online debit card, credit card या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से कर पाएंगे। और दोस्तों इसमें करेक्शन चार्ज भी आपको 15 रुपये देने होंगे। वहीं अगर हम बात कर लें इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, यानी कि दोस्तों फॉर्म भरने के लिए जो आपके पास योग्यता होनी चाहिए, तो इसमें आपके पास किसी भी बोर्ड से, किसी भी यूनिवर्सिटी से बैचलर यानी कि ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे। और एक बात इसमें आपको बताता हूँ कि जो कैंडिडेट लास्ट ईयर में है, जो इसके एग्ज़ाम यानी कि ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम देने वाले हैं या फिर दे चुके हैं, उनका रिजल्ट आने वाला है, वो भी इसमें आवेदन कर पाएंगे, यानी कि जो अपेयरिंग कैंडिडेट होंगे वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों प्री एग्ज़ाम आप लास्ट ईयर में फिर भी दे सकते हैं, लेकिन जब आप मेंस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करेंगे उस समय आपका क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन डिटेल्स यानी कि रिजल्ट आ जाने चाहिए, तभी आप उसमें आवेदन कर पाएंगे।
वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो इसमें वैकेंसी डिटेल्स यहाँ पे देख पाएंगे। जनरल के लिए अंठावन, ओबीसी के लिए अट्ठारह, एससी के लिए सत्रह, एसटी के लिए पचास, टोटल एक सौ तैंतालीस पोस्ट है। वहीं दोस्तों पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल्स की बात कर लें तो इसमें स्टेट सर्विस एग्जाम है, state police service, state finance commission, fertiliser officer, state tax assistant commissioner, district excise officer, assistant director, assistant registrar, chief municipal officer, child development project officer, Chhattisgarh subordinate account service, नायब तहसीलदार, excise sub inspector, deputy registrar, cooperative inspector और असिस्टेंट जेल इंस्पेक्टर के पदों पर इसमें वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के बाद यदि आपके इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव हो या आपके कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। साथ ही इसके आवेदन करने का लिंक और इसके Official Notification का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहां से जाकर डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो अगर हम बात कर लें इसके सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया की, तो दोस्तों इसमें आपका चयन प्री एग्जाम के आधार पर होगा, जिसमें कि आपके दो पेपर होंगे और दोनों ऑब्जेक्टिव यानी कि बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे। उसके बाद होगा आपका मेंस एग्जाम। यदि आप प्री एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो आपका मेंस एग्जाम जून में आयोजित किया जाएगा, जिसमें कि सात पेपर होंगे और इसमें एससी यानी कि लिखित प्रकार के पेपर होंगे और डिस्क्रिप्टिव यानी कि जो सेवन पेपर होंगे सभी के सब लिखित पेपर होंगे। यदि आप इसमें भी क्वालिफाई करते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए इसमें बुलाया जाएगा और इंटरव्यू में क्वालिफाई करने के बाद आपके प्री सॉरी दोस्तों मेंस एग्जाम और इंटरव्यू के मार्क्स के आधार पर इसमें आपके चयन किए जाएंगे। तो एग्ज़ाम पैटर्न की बात कर लें तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे जो प्री एग्ज़ाम होगा उसमें दो पेपर होंगे जो कि ऑब्जेक्टिव यानी कि बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे। नेगेटिव मार्किंग की बात कर लें तो इसमें वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रखी है प्रत्येक क्वेश्चन के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे और साथ ही देख सकते हैं there is no negative marking for leaving question, यानी कि जो प्रश्न आप हल नहीं करते हैं आपको उसके लिए नेगेटिव मार्किंग नहीं दिया जाएगा। यानी या फिर दोस्तों यदि आप जिस प्रश्न का उत्तर गलत देते हैं तो उसके लिए निगेटिव मार्किंग का प्रावधान किया गया है। आप जिस प्रश्न को छोड़ते हैं उसके लिए निगेटिव मार्किंग नहीं दी जाएगी। तो बात कर लें यहाँ पे दोस्तों नेम ऑफ द एग्ज़ाम, तो पेपर फर्स्ट इसमें देख सकते हैं। पेपर फर्स्ट इसमें जनरल स्टडीज़ होगा और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा जो कि प्री एग्जाम होंगे। ड्यूरेशन की बात कर लें तो इसमें दो घंटे का समय दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे पेपर फर्स्ट के लिए दो घंटे, पेपर सेकंड के लिए भी दो घंटे का समय दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों पेपर फर्स्ट सुबह होगा और पेपर फर्स्ट सेकंड शाम को आयोजित किया जाएगा। मैक्सिमम की बात करें तो इसमें दोस्तों दोनों पेपर जो होंगे दो दो सौ नंबर के लिए होंगे और इसमें कम से कम आपको तैंतीस परसेंट नंबर लाने होंगे क्वालिफाई करने के लिए। नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात कर लें तो पेपर फर्स्ट में भी सौ क्वेश्चन होंगे, पेपर सेकंड में सौ क्वेश्चन होंगे। एग्जाम टाइप की बात कर लें तो दोस्तों एग्जाम जो होगा ऑफलाइन ओ एम आर बेस्ड होगा, यानी कि दोस्तों ऑनलाइन एग्जाम इसका आयोजित नहीं किया जाएगा। नेचर ऑफ क्वेश्चन की बात कर लें तो all question will be of objective, यानी कि बहुविकल्पी प्रकार के प्रश्न होंगे प्री एग्जाम में।
मेंस एग्जाम की बात कर लें तो मेंस एग्जाम में पेपर फर्स्ट होगा, जिसमें कि लैंग्वेज होंगे 200 नंबर के लिए तीन घंटे का समय दिया जाएगा। ऐसे होगा पेपर सेकेंड 200 नंबर के लिए तीन घंटे का समय रहेगा। पेपर थर्ड होगा जिसमें कि history, constitution and public administration से संबंधित प्रश्न होंगे, दो सौ क्वेश्चन, दो सौ नंबर होंगे, तीन घंटे का समय दिया जाएगा। पेपर फोर्थ होगा जिसमें कि साइंस, टेक्नोलॉजी एंड एनवायरमेंटल होगा, 200 नंबर के लिए तीन घंटे का प्रश्न होगा। पेपर फाइव होगा इकोनॉमिक्स एंड जियोग्राफिक्स से और इसमें भी 200 नंबर के लिए प्रश्न होगा तीन घंटे के लिए। पेपर सिक्स होगा मैथमेटिक्स और लॉजिकल एबिलिटी, 200 नंबर रहेंगे तीन घंटे के लिए। पेपर सेवन रहेगा फिलोसफी एंड सोशियोलॉजी से, जिसमें 200 नंबर के लिए प्रश्न होंगे और इसमें भी आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा। तो इस तरह इसमें दोस्तों कुल टोटल 1400 मार्क्स के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। वही इंटरव्यू की बात कर लें, यदि आप मेंस एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू के लिए दोस्तों जो होगा इंटरव्यू फाइनल राउंड होगा और इसमें आपको डेढ़ सौ नंबर दिए जाएंगे, यानी कि टोटल 1550 नंबर के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। दोस्तों यदि आप इस एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट बुक परचेज करना चाहते हैं तो आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो वहां से जाकर बुक को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। साथ ही दोस्तों यदि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आपको बुक का लिंक मिल सकता है। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे, written test will be multiple objective type, दो पेपर होंगे पहले में जिसमें कि सौ क्वेश्चन होंगे, दो नंबर के लिए होगा। तो इस तरह यहाँ पे डिटेल्स आप चेक कर पाएंगे जो आपको मैंने पहले ही बता दिया है। फाइनल सिलेक्शन की बात करें तो फाइनल सिलेक्शन आपका मेंस एग्जाम और पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर फाइनल मेरिट आपकी बनाई जाएगी। तो चलिए आपको इसकी पूरी सिलेबस की डिटेल्स देता हूँ Official Notification के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे ये इसका Official Notification है और इस नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आप पूरे भारत से आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट के अभ्यर्थी हो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे और इसके लिए मेल तथा फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। तो इस तरह यहाँ पे दोस्तों इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट है आप यहाँ पे डिटेल्स चेक कर सकते हैं, जो इसकी एग्जाम की डेट है वो भी डिटेल्स यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे कि प्री एग्जाम होगा चौदह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, पेपर फर्स्ट दस से लेकर बारह बजे तक और पेपर सेकेंड होगा तीन बजे से लेकर पाँच बजे के बीच में इसका पेपर सेकेंड होगा। दोस्तों अगर आवेदन की बात करें तो आप इसमें केवल ऑनलाइन के द्वारा ही आवेदन कर सकते हैं। आपको किसी भी प्रकार के एप्लीकेशन फॉर्म को डाक द्वारा भेजने की आवश्यकता नहीं है। आप केवल ऑनलाइन के द्वारा ही इसमें आवेदन कर सकते हैं, अन्य किसी माध्यम से आप इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपके जो एग्ज़ाम सेंटर होंगे वो आप डिटेल्स यहाँ पे चेक कर पाएंगे।
शैक्षिक योग्यता की बात कर ले तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे भारत के अभ्यर्थी के पास भारत में केंद्रीय राज्य विधानमंडलों के अधिनियम द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय में किसी भी विश्वविद्यालय से आपके पास स्नातक डिग्री होनी चाहिए, तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे ऐसे अभ्यर्थी जो ऐसी किसी परीक्षा में बैठे हों या बैठे होंगे जिसमें कि उत्तीर्ण होने से वे आयोग की परीक्षा के लिए शैक्षिक रूप से अर्ह हो जाएंगे, किंतु उन्हें परिणाम की जानकारी नहीं हुई है, वो भी इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे दोस्तों देख पाएंगे कि यदि आप अपेयरिंग कैंडिडेट हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप एक एक करके सभी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो, तो चलिए आपको इसके बारे में फिजिकल डिटेल्स भी देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे शारीरिक मापदंड आप दोस्तों देख पाएंगे, इसमें उप अधीक्षक पुलिस के लिए जो हाइट होगी मेल के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर। और चेस्ट की बात कर लें तो चेस्ट केवल पुरुषों के लिए है, जिसमें कि बिना फुला चौरासी और फुलाने के बाद आपके नवासी सेंटीमीटर होने चाहिए, जिसमें कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए। जिला आबकारी अधिकारी की बात कर लें तो इसके लिए एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर मेल कैटेगरी और फीमेल के लिए एक सौ बावन पॉइंट फोर सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। वहीं चेस्ट की बात कर लें मेल के लिए तो उन्यासी से लेकर चौरासी सेंटीमीटर के बीच में होनी चाहिए। वहीं दोस्तों बात कर लें आबकारी उप निरीक्षक की तो इसके लिए जो हाइट होगी एक सौ पचपन सेंटीमीटर मेल कैटेगरी, एक सौ बावन point four centimetre female category के लिए और चेस्ट होगी मेल के लिए इक्यासी से लेकर छियासी सेंटीमीटर के बीच में होने चाहिए। वहीं बात करें सहायक जेल अधीक्षक की तो इसके लिए 1.6 मीटर की लंबाई होनी चाहिए मेल कैटेगरी और फीमेल के लिए 1.55 मीटर की हाइट होनी चाहिए। और चेस्ट की बात करें तो चेस्ट इसमें 0.80 मीटर होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप एक एक करके सभी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे जो परीक्षा की योजना होगी, आप यहाँ पे देख पाएंगे जो प्रारंभिक परीक्षा होगा वस्तुनिष्ठ यानी कि बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे, जिसमें परीक्षा में आपको दो घंटे की अवधि होगी, दो प्रश्न पत्र होंगे, दोनों प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए चार विकल्प होंगे, जिनमें से सही उत्तर की पहचान करनी होगी। गलत उत्तर देने पर आपको नकारात्मक अंक भी दिए जाएंगे, यानी कि निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान किया गया है। तो प्रथम प्रश्न पत्र की बात करें तो इसमें सामान्य अध्ययन होगा, सौ प्रश्न होंगे, दो सौ नंबर के लिए समय दो घंटे रहेंगे। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए इसमें आपको वन थर्ड का निगेटिव मार्किंग भी दिया जाएगा। द्वितीय प्रश्न पत्र की बात कर लें तो इस ये आपकी योग्यता परीक्षा होगी, जिसमें सौ क्वेश्चन होंगे, दो सौ नंबर के लिए समय आपको दो घंटे दिया जाएगा और इसमें भी वन थर्ड का निगेटिव मार्किंग रखा गया है। वहीं क्वालिफाइंग मार्क की बात कर लें तो इसमें आपके पास कम से कम दोस्तों तैंतीस परसेंट नंबर लाने होंगे क्वालिफाई करने के लिए, तथा विकलांग अभ्यर्थियों को तेईस परसेंट नंबर इसमें प्राप्त करने होंगे, तभी आप अगले स्टेज के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। तो मुख्य परीक्षा की अगर हम बात कर लें तो मुख्य परीक्षा में दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे प्रश्न पत्र फर्स्ट सेकंड थर्ड यानी कि सेवन पेपर होंगे, जिसके बारे में आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पे उसके बारे में डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे।
तो मुख्य परीक्षा में दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे जो कि लिखित परीक्षा के प्रकार होंगे। तो यहाँ पे आप एक एक करके सभी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो चलिए आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख पाएंगे जो प्री एग्ज़ाम का जो फर्स्ट पेपर होगा सामान्य अध्ययन होंगे। इसमें देख पाएंगे भाग एक तथा भाग दो से पचास पचास प्रश्न दिए जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न दो अंकों का होगा। प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक दिए जाएंगे एवं प्रत्येक गलत उत्तर के लिए वन थर्ड अंक काटे जाएंगे। तो यहाँ पे देख पाएंगे भाग फर्स्ट की बात कर लें तो इसमें सामान्य अध्ययन होगा, जिसमें कि भारत का इतिहास एवं भारत का स्वतंत्रता आंदोलन होगा, भारत का भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल, भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, भारतीय दर्शन, कला, साहित्य एवं संस्कृति से संबंधित प्रश्न होंगे। उसके बाद होगा सामयिक घटनाएं एवं खेल से संबंधित और साथ ही इसमें भी पर्यावरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। भाग सेकंड की बात कर लें तो इसमें छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान होगा। तो छत्तीसगढ़ में दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे छत्तीसगढ़ का इतिहास एवं स्वतंत्रता आंदोलन में छत्तीसगढ़ का योगदान, छत्तीसगढ़ का भूगोल, जलवायु, भौतिक दशाएं, जनगणना, पूरा पर्यटन केंद्र, छत्तीसगढ़ का साहित्य, संगीत, नृत्य, कला एवं संस्कृति, जन उला, मुहावरे, हाना एवं लोकोक्तियाँ से संबंधित प्रश्न होंगे। छत्तीसगढ़ की जनजातियाँ, विशेष परंपराएं, तीज एवं त्यौहार होंगे। छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, वन एवं कृषि, छत्तीसगढ़ का प्रशासनिक ढांचा, स्थानीय शासन एवं पंचायती राज से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। छत्तीसगढ़ में उद्योग, ऊर्जा, जल एवं खनिज संसाधन, छत्तीसगढ़ की सामयिक घटनाओं से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये दोस्तों आपका प्री एग्जाम का फर्स्ट पेपर था। प्री एग्जाम के पेपर सेकेंड की बात कर लें तो इसमें आप दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे ये भी सौ अंक के लिए होगा, सौ प्रश्न होंगे, दो सौ नंबर के लिए, समय आपको दो घंटा दिया जाएगा और इसमें भी वन थर्ड का निगेटिव मार्किंग रखा गया है। तो इसमें आप देख पाएंगे संचार कौशल सहित पारस्परिक कौशल, तार्किक तर्क और विश्लेषणात्मक क्षमता, निर्णय निर्माण और समस्या निवारण से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य मानसिक योग्यता होगा, मूल संख्यात्मक कार्य से संबंधित प्रश्न होंगे जिसमें कि गणितीय कौशल कक्षा दसवीं स्तर का होगा, हिंदी भाषा का ज्ञान होगा दसवीं स्तर का, छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान, हिंदी भाषा ज्ञान और छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित प्रश्न उसी भाषा में होंगे, इसका अनुवाद उपलब्ध नहीं होगा। तो ये दोस्तों प्री एग्जाम के सिलेबस हो गए। बात कर लें इसके मेंस एग्जाम के सिलेबस के बारे में तो दोस्तों मेंस एग्जाम की बात कर लें तो मेंस एग्जाम में पेपर फर्स्ट, भाग फर्स्ट भाषा से होगा, जिसमें देख पाएंगे हिंदी होगा। भाग हिंदी में दोस्तों ये देख सकते हैं ये आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। भाग सेकेंड में होगा आपका इंग्लिश, तो इंग्लिश में दोस्तों यहाँ पे आप डिटेल्स देख सकते हैं, इंग्लिश में आपके जो प्रश्न पूछे जाएंगे। भाग थर्ड होगा छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं बात कर ले प्रश्न पत्र सेकेंड जिसमें कि निबंध होंगे, दो सौ नंबर की अवधि तीन घंटे की होगी। इसमें आप देख पाएंगे अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे से संबंधित प्रश्न होंगे।
छत्तीसगढ़ राज्य स्तर के मुद्दे होंगे। वहीं दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे भाग प्रश्न पत्र तीन सामान्य अध्ययन फर्स्ट की बात कर लें तो इसमें भारत का इतिहास से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें कि आप यहाँ पे टॉपिक डिटेल्स यहाँ पे इस टॉपिक से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, तो भी डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन से जो संबंधित प्रश्न होंगे वो भी डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। भाग तीन होगा छत्तीसगढ़ का इतिहास से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न पत्र चार की बात कर लें सामान्य अध्ययन सेकेंड पेपर की, तो इसमें आपके सामान्य विज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे सामान्य विज्ञान के जो आपके टॉपिक होंगे वो डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे भाग सेकेंड में योग्यता परीक्षण होगी, इसके बारे में डिटेल्स यहाँ पे चेक कर पाएंगे। अप्लाइड एंड व्यवहारिक विज्ञान से जो संबंधित प्रश्न होंगे वो भी डिटेल्स यहाँ पे चेक कर पाएंगे। प्रश्न पत्र पाँच की बात करें जिसमें कि सामान्य अध्ययन थर्ड पेपर होगा, जिसमें भारत की एवं छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही भारत का भूगोल भी होगा, छत्तीसगढ़ का भूगोल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न पत्र सिक्स की बात कर लें सामान्य अध्ययन पेपर फोर की, तो इसमें दर्शन शास्त्र से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे और साथ ही इसमें भी दोस्तों समाजशास्त्र होगा। छत्तीसगढ़ का सामाजिक प्रगति से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। पेपर सेकेंड प्रश्न पत्र सात सामान्य अध्ययन पाँच की बात कर लें तो इसमें कल्याणकारी विकासात्मक कार्यक्रम एवं कानून, सामाजिक एवं महत्वपूर्ण विधान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप इसके बारे में सभी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि अच्छा लगा तो उसे प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.